नमस्ते, मेरा नाम है धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं asm news. आज हम चर्चा करने वाले हैं उस शख्स के साथ जिस शख्स ने पॉलिटेक्निक रेप कांड के आठ आरोपियों को आजीवन कारावास कराया है। कांड पे तो हम चर्चा करेंगे ही करेंगे, साथ में हम चर्चा करेंगे जो टीन एजर्स के साथ जो घटनाएं घट रही हैं या वो जिस तरीके से इन घटनाओं में लिप्त होते जा रहे हैं, इन तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं विजय सिंह कुशवाहा जी, जो कि विशेष लोक अभियोजक हैं। तो सर, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद।
पहला क्वेश्चन सर हमारा ये है कि चर्चा से शुरू, चर्चा होने से पहले हम ये जानना चाहते हैं कि इस पोस्ट के बारे में आप हम बताएं कि होता, क्योंकि मैं, मुझे इतना नॉलेज नहीं है, मैंने भी पहली बार हिंदी में पहली बार सुना है, इंग्लिश में आपने बताया तो मैं पता है।
अच्छा, विशेष लोक अभियोजक। अच्छा जी, ये एक्चुअली क्या है कि जब ये निर्भया कांड हुआ तो इस पर पॉक्सो एक्ट बनाया गया लैंगिक अपराधों के अधिनियम से, तो तब ये पद सृजित हुआ है खासतौर से पॉक्सो के लिए।
जी। जी जी। जी जी।
ये पद तो हालांकि अब बीजेपी गवर्नमेंट में सभी स्पेशल गैंगस्टर एक्ट में विशेष अधिवक्ता आ गया, लेकिन पॉक्सो में खास तौर से इसका इंग्लिश में नाम है एसपीपी, शॉर्ट है स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर, विशेष लोक अभियोजक एक पीड़िता की तरफ से न्याय दिलाने के लिए गवर्नमेंट से रिप्रेजेंट करते हुए जो भी इसका विवेचक आयु होता है उसके लिए जो, जो उसकी पूरी विवेचना करता है तो वो उसको विशेष लोक अभियोजक देखेगा कि कोई गलत विवेचना तो नहीं हो रही है।
जी। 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 जी।
उसके बाद जब आरोप पत्र दाखिल होगा तब भी विशेष लोक अभियोजक उसको देखेगा, जो पूरी चार्जशीट न्यायालय में दाखिल होती है।
जी।
तो ये महत्वपूर्ण पद है, मतलब एक गजेटेड ऑफिसर का पद है और ये पद गवर्नमेंट द्वारा सृजित किया गया था खासतौर से निर्भया कांड के बाद।
विजय जी, जब किसी लड़की या महिला के साथ ऐसी कोई घटना होती है, जब या इस घटना का शिकार होता है, तो क्या होता है, पहचान छिपाना बहुत ही अनिवार्य होता है।
हम्म।
तो इन सबको कैसे मैनेज करते हैं, कैसे मतलब काम आप लोग करते हैं कि पह-, पहचान उजागर ना हो?
वो तो सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्लियर लॉ है कि पीड़िता का कहीं नाम नहीं आना चाहिए, ना ही मीडिया में, ना ही केस के किसी उसमें।
हम्म। जी, जी। जी।
तो अब चूंकि सम्मन वगैरह हमें भेजना पड़ते हैं तो उसमें पीड़ित ही लिखते हैं हम विक्टिम, और जो उससे केस में धाराएं और वो अपराध संख्या से टैली हो जाता है कि किसको बुलाना है किसको नहीं बुलाना है।
जी। जी।
कोशिश 99% यही होती है कि सुप्रीम कोर्ट का लॉ फॉलो हो और वो पीड़िता को कहीं उसका नाम नहीं आना चाहिए, इसलिए कि उसके ऊपर इतनी बड़ी घटना घटी हो, इतना बीभत्स कांड किसी भी पीड़िता के साथ अगर हुआ हो तो वो तो सोसाइटी बाग अगर नाम आ जाएगा तो, तो सोसाइटी में फिर और ही किसी काम के लिए उसका तो जीवन ही बेकार हो जाएगा।
जी।
पहले तो जीवन हो ही जाता है बर्बाद उसका, तो इस वजह से कहीं उसका नाम ओपन नहीं होना चाहिए।
जी, जी। तो फिर कितने लोग होते हैं जब सुनवाई चल रही होती है?
नहीं, ऐसा होता क्या है कि पॉक्सो एक्ट में कैमरा प्रोसीडिंग बयान होते हैं पीड़िता, अगर पीड़िता नाबालिग है तो उसमें केवल बचाव पक्ष के अधिवक्ता रहेंगे और विशेष लोक अभियोजक रहेंगे और माननीय न्यायालय जज महोदय रहेंगे।
हम्म। जी। जी।
बाकी तीसरा कोई उसमें बीच में नहीं आता है ना, खासतौर से पीड़िता के बयान होने पर।
नहीं होता है, नहीं होता है। जी।
बाकी फिर और बयान है विवेचक के यहाँ सब है, वो ओपन कोर्ट में बयान होंगे, लेकिन पीड़िता अगर नाबालिग है तो वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग के तहत सिलेक्टेड लोग ही रहेंगे।
जी जी।
और उसमें पॉक्सो एक्ट में बड़ा महत्वपूर्ण दिया गया है कि अगर नाबालिग लड़की कोई है तो पोलाइटली कोई भी इंस्पेक्टर या पुलिस उसके सामने वर्दी नहीं पहने।
जी। जी। जी।
बयान लिखते समय चाहे वो बरामदगी हो या कुछ भी हो, एक सौ इकसठ का जो पुलिस महिला कांस्टेबल बयान लिखती है उसकी आप बीती का एक सौ इकसठ सी आर पी सी बोलते हैं उसको, तो वो सिंपल वर्दी में बयान लिखेगी।
जी। जी।
मतलब उसको वातावरण में ये ना लगे कि कहीं ये पुलिस है, ये दबाव है, प्रेशर ना हो उसके दिमाग पे, मेंटली वो सही रहे और उस पर ये असर ना हो कि हमारे साथ इतनी बड़ी घटना घट चुकी और ये पुलिस और ये कोर्ट कचहरी, तो कोर्ट में भी बड़े कीप एंड साइलेंट तरीके से और पोलाइटली तरीके से उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो भी सिलेक्टेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज़्यादा पीड़िता से जरे नहीं होगी।
हाँ, प्रेशर ना हो। जी। जी।
लेकिन हमारे केस में तो पता आपको पचपन पेज की जराई की डिफेंस के वकीलों ने, हमने बड़ा लड़ाई पचपन पेज की बड़ा लड़ाई लड़ना पड़ी हमें, तो बहुत मतलब कहना चाहिए कि इस केस को चार चार छः छः वकील आठ अभियुक्तों के अलग अलग अधिवक्ता हों और उन्होंने लगातार पीड़िता को तीन बार, हम तो निवेदन किया था न्यायालय से कि पीड़िता को एक बार भी ही आना चाहिए न्यायालय में, दोबारा बुलाना नहीं चाहिए, क्योंकि कोई चर्चित मामला है तो उसमें बड़ा बवाल, मीडिया, आप जैसे लोग तमाम लोग कवर करने आते हैं और पब्लिक के लोग भी देखना चाहते हैं कि तो पीड़िता को बड़ी मुश्किल में हमने दो तीन तारीखों में किसी प्रकार बयान करा करके उस कोर्ट का छुटकारा कि आप घर रहिए आप।
पचपन पेज। हाँ। जी। जी। जी बिल्कुल। जी।
तो ऐसे मामलों में पीड़िता का नाम कहीं ओपन नहीं किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट का क्लियरली लॉ भी है।
जी। वैसे इस केस को सॉल्व होने में दो साल से ज़्यादा समय लग गया है, तो अमूमन इतना ही समय लगता है कि इससे पहले भी कई केस निपटे हैं या इससे ज़्यादा?
नहीं नहीं, अभी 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 एक केस अभी हमें अभी एक मीटिंग चल रही थी बीसी हमारे जेडी के वहाँ लखनऊ से, तो जालौन में एक केस दो महीने में डिसाइड हो गया है।
जी जी।
लेकिन परिस्थितियाँ केस के ऊपर होती हैं, चूँकि अब ये इतना चर्चित कांड था और इसमें बड़ा तैती करीब सौ पेज की चार्जशीट दाखिल हुई न्यायालय में, अस्सी से सौ पेज के बीच में।
जी। जी जी। जी।
तो पहले तो आई you investigation नहीं करने में टाइम लग जाता है भाई, मौका मुआयना करेगा घटना स्थल पे, वादी के पीड़िता के बयान, आई विटनेस अगर कोई है तो उसमें तीन महीने का जो नब्बे दिन का सीआरपीसी का समय है इन्वेस्ट जांच का, आरोप पत्र दाखिल करने का न्यायालय में, तो दो तीन महीने तो उसमें निकल जाते हैं।
जी। जी।
जब न्यायालय में आएगा तो फिर हाजिरी मुलजिमों के हिसाब, अब बीच में कोविड काल भी पड़ गया 2020, तो इस वजह से इसमें डिले हो गया कोविड की वजह से।
जी। नहीं तो और जल्दी हो जाता।
नहीं, ये तो बड़े, ये तो हमने हमारे पास जब फाइल हमें सौंपी गई, माननीय जिलाधिकारी महोदय द्वारा हमें कहा गया कि आपको इसमें नियुक्त होना है, हम तो पहले ये फाइल देख नहीं रहे थे, लेकिन हमारे पास जब ये फाइल आई तो हमने अपने पीओ जज महोदय से कंसर्न करके और अविलंब इसमें डे टू डेट तारीख लगवा करके और छः महीने में चार्ज बनने के छः महीने के अंदर इसको डिसाइड करा दिया, उसमें एविडेंस पूरी करा दी और पंद्रह दिन के अंदर उसमें जजमेंट आ गया।
जी। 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 जी।
अगर ये शुरू से हम इसको देख रहे होते तो अभी तक तो ये छः महीने के अंदर का पाँच छः महीने में हम इसको पूरा कंप्लीट ही करा देते, इतना डिले नहीं होता।
जी।
लेकिन साल भर उसमें कोविड की वजह से भी डिले हुआ है।
लेट हो गया।
यस।
जी। जिन दोषियों को सज़ा सुनाई गई, आपने भी उनसे चर्चा की होगी?
हाँ तो, तो न्यायालय में आते रहे हैं वो मिलते, लेकिन उन दोषियों को ये मैंने उनसे कहा भी कि जब आप लोग कह रहे हैं कि हम पढ़े लिखे हैं, न्यायालय में उन्होंने अपने चार्ज के दौरान बताया कि हम एक लड़का तो इंटर वो बी ए मतलब थ्रू आउट पास था, फर्स्ट क्लास तो, लेकिन हमने कहा ये दिमाग में नहीं आया कि इतना घिनौना कृत करने जा रहे हो आप।
हम्म। जी। हम्म। जी जी।
जब पढ़ा लिखा व्यक्ति आप एक यहाँ पॉलीटेक्निक करने आए हो तो समझदार व्यक्ति या समझदार बच्चा तो वो होता है कि उसे अपने कैरियर को अपना भविष्य बनाने के लिए अपना कैरियर पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देना चाहिए, ना कि इस तरीके के कांड।
जी जी। जी।
इतना कानून बनने के बाद इतनी चर्चा आपके मीडिया के माध्यम से, टीवी, सोशल मीडिया, internet website पे आज दुनिया है, सारी चीज़ें देखी जा रही हैं, नई पीढ़ी उसको देख रही है।
जी बिल्कुल। जी।
तो इस तरीके से हमने तो उनसे बात की, बताया उन्हें कि जी आप किस तरीके से कैसे दिमाग फिर गया आपका, क्या आपकी मती मारी गई थी, क्या हुआ है, उसका इतना लाइफ पनिशमेंट उनको भोगना पड़ रहा है।
जी।
जब जो ज, तो रामायण में तुलसीदास जी ने कहा जो जस करे सो तस फल चाका, उनने जो किया है वो उसका भोग रहे हैं, भोगेंगे।
जी। जिस समय जैसे कोर्ट में उस समय थे वो, चर्चा के दौरान आपको ये महसूस हुआ कि मतलब उनने कोई जो गलत काम किया है, उन्हें ऐसा लग रहा था देख के कि उन्हें महसूस हो रहा है कि उनने बहुत बड़ी गलती कर दी?
अरे उसने तो हमारे सामने आई विटनेस, एक तो हमारे कांस्टेबल ही को दम देने लगा, तो हमने उससे पर्सनली तौर पे कहा कि हमने कहा जब आप दो साल से आप अभी जेल में हो, अभी तक आपकी इतनी गुस्सा प्रभावित है, तो, तो उस समय जब आप रेप की घटना कारित हो रही तब तक तो आपका दिमाग कैसे तरीके, तो जब अभी दो साल में जब उनका अकल ठिकाने नहीं आ पाई कुछ अभियुक्तों की, तो कैसे कैसे उनका तो वो जो हुआ वो अच्छा हुआ उनके साथ।
हाँ। जी। जी जी।
भाई कोई अगर समझदार व्यक्ति है तो वो तो पता लगे कि स्वाभिमान और सम्मान वाला कोई स्टूडेंट हो या कोई व्यक्ति हो सार्वजनिक जीवन में, अगर उससे कोई घटना कारित हो गई तो वो अपनी गिल्टी होल्ड करता, फील करता है कि हमसे ये गलत हो गया है।
जी। जी।
लेकिन हमें तो नहीं लगा उनके चेहरे के सेकंड से कि ऐसा उनके साथ गलत, उन्होंने कोई गलत काम किया हो। तो कह रहा कि अखबार वालों ने तो जो फोटो छापी के मुस्कुराते हो गए, हमने तो खैर नहीं देखा, लेकिन जो मीडिया ने छापा है और सोशल मीडिया के लोगों ने बताया जब वो कन्वेक्शन होने के बाद निकले हैं कोर्ट से तो दो चार अभियुक्तों के चेहरे पर तो मुस्कान थी, ऐसा हमने अखबारों में पढ़ा है।
चौड़े होके खड़े। हाँ हाँ। जी जी। हम्म। हम्म।
तो कैसे उनका हम वे सोच रहे होंगे कि हमने गलत किया नहीं किया, हमें तो नहीं लगा ऐसा। मीडिया के माध्यम से उन्होंने पढ़ा के मुस्कुरा रहे थे।
तो ऐसा कैसे हो सकता?
जी, जजमेंट के बाद जब पीड़िता के पिता से जब चर्चा की दैनिक भास्कर ने, तो उसमें एक पूरे डिटेल में दिया कि हज़ारों कॉल आए, धमकियाँ, धमकियों भरे आए, रुपयों वाले आए। क्या आपके साथ ऐसा हुआ? आपके पास कोई कॉल आया या फिर दबाव बनाया गया?
नहीं, हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं बनाया गया। हम तो निष्पक्ष तरीके से अपना पूरा कर्तव्य का निर्वहन किया।
हाँ। जी।
हमारे पास दबाव आता तो हम शासन के, हम तो प्रशासन द्वारा बैठा ले गए हैं, तो हमारे ऊपर आता तो हम उसमें एक्शन लिया जाता।
हम्म।
हम तो न्याय, हमारे तो न्यायालय न्यायालय के पार्ट एंड पार्सल हैं।
जी। जी।
न्यायालय को, हमारे जज को कोर्ट कहना जज साहब कहा जाता, हमको कोर्ट साहब कहा जाता है।
जी।
तो हमारे ऊपर ऐसी कोई दबाव धौंस नहीं रही। अगर दबाव धौंस होती तो हम वैसे भी उससे निपटते। हाँ, लेकिन संघर्ष इसमें बड़ा बहुत लंबा हुआ, क्योंकि इसमें कई वकील बाहर से भी वकील हायर हुए।
जी।
एक्चुअली एक तो जो मामला पड़ गया कि एक अधिवक्ता की बेटी के साथ प्रकार का घटना घटी, तो यहाँ कोई अधिवक्ता ही पहले तैयार नहीं हो रहा था, फिर यहाँ के भी अधिवक्ता इसमें हायर हुए, कुछ kanpur से ही वकील आए थे इसमें बाहर से।
हम्म। हम्म। जी जी।
तो बड़ा दबाव हाँ इस तरीके का डाला गया कि ऐसा नहीं ऐसा पूछेंगे, तो वो वो तो दौरान एविडेंस चला मामला, ऐसा कोई विशेष दबाव हमारे ऊपर नहीं रहा कि इसमें ऐसा हो वैसा किया जाए।
जी जी।
हाँ, ऑफर हमारे पास ज़रूर लोगों के माध्यम से आए हैं कि आप ऐसा कर लीजिए वैसा कर लीजिए, लेकिन हमने कहा कोई दुनिया में सिक्का नहीं ढला जो विजय कुशवाहा को खरीद सके।
हम्म। रुपए वाले।
हम पीड़ित, हम जिसके लिए बने हैं, जिसकी पैरवी कर रहे हैं, उसी के साथ न्याय कराने के लिए लगे रहे हैं और लड़ते रहे।
जी जी, रुपयों वाले हैं। वैसे किस हद तक की घटनाएँ जो होती हैं वो रेप के दायरे में रखी जाती हैं, जैसे कैसे आकलन करते हैं तो उसमें?
जो तो एक्चुअली घटनाएँ तो अप्रत्याशित हो, ऐसी घटना कोई जानबूझ करके अब उसकी मती मारी जाती है जो तो उसके ऊपर डिपेंड करता है।
हाँ।
ये तो आपको एक्यूज से पूछना चाहिए कि कैसे घटना कारित करता है वो।
नहीं नहीं, जैसे क्या, मैं वो नहीं जानना चाह रहा, मैं ये जानना चाह रहा हूँ जैसे किसी ने छेड़छाड़ कर दी तो वो भी मतलब एक उसी के अनुसार उसी मतलब
लेकिन जी हाँ, नहीं तो अब जब से हम मैं बता तो रहा हूँ कि जब से पॉक्सो एक्ट बना है, अब तो तीन सौ चौवन में किसी साधारण लड़की की तरफ आप दो से पाँच मिनट देख भी नहीं सकते हो।
जी। अच्छा।
कानून तो यहाँ तक है तीन सौ चौवन में, उसमें तीन सौ चौवन ए बी सी डी किसी महिला को आप पाँच मिनट घूर रहे, अगर उसको आपत्ति है तो आप पे मुकदमा का ट्रायल हो जाएगा, मुकदमा लिख जाएगा आपकी, ये स्थिति है।
मतलब आखिर हाँ।
लेकिन उसके बावजूद ही समाज में इस प्रकार की घटनाएं अभी भी घट रही हैं।
जी जी।
कानून तो बहुत सख्त हो गया, पॉक्सो एक्ट को लोग उसको हल्के में ना लें। पॉक्सो एक्ट बहुत गंभीर मामला है और इसीलिए बनाया गया था कि निर्भया जैसा कांड हुआ था तब उसको सोच समझ करके विद्वानों द्वारा और जिस तरीके से प्रशासन प्रशासन ने उसको बनाया होगा, न्यायिक अधिकारियों से जो भी संपर्क करके, लेकिन अब तो किसी आ, इतना लो आ गया है कि पीड़िता अगर अब अब ज़्यादा एविडेंस की भी आवश्यकता नहीं है तीन सौ छिहत्तर और खासतौर से पॉक्सो एक्ट में पीड़िता का बयान ही सफिशिएंट है।
जी। जी।
अगर पीड़िता ने कह दिया कि एस सही है तो सही है और गलत है तो गलत है, इतने पे सुप्रीम कोर्ट के कई लॉ है।
जी। तो इसमें तो कई लोग जो बेगुनाह हों वो भी मतलब हाँ।
नहीं, बेगुनाह कैसे, ऐसे कैसे बेगुनाह?
नहीं, मैं सबकी, मैं कई लोग ऐसे होते होंगे कि आपसी रंजिश की वजह से।
नहीं, ऐसा तो पॉसिबल है।
हाँ।
बेगुनाह मुकदमा ही कैसे लग जाएगा बेगुनाह के खिलाफ भाई?
हाँ।
ये तो एस एच ओ के ऊपर ड्यूटी है।
जी।
मुकदमा तो उसी व्यक्ति के खिलाफ लिखा जाएगा जिसके बेगुनाह के लिए तो फिर इन्वेस्टिगेशन होती है, उसकी जांच होती है।
जी।
इन्वेस्टिगेशन जो पुलिस जो विवेचक होता है, काय के लिए विवेचना की जाती है? सीआरपीसी में प्रावधान दिया गया है कि उसमें नब्बे दिन में आप विवेचना करें, विवेचना में अगर गलत पाया जाएगा तो उसके खिलाफ एफ लग जाएगी, मुकदमा क्वेश कर दिया जाएगा, विवेचक लिख देगा कि ये मुकदमा झूठा पाया गया।
अच्छा।
ये तो विवेचक के ऊपर तय करता है वो विवेचना, इसीलिए के लिए तो विवेचना की जाती है मुकदमे की कि ये गलत है मुकदमा या झूठा है। एफआईआर दर्ज होने के बाद उसका इन्वेस्टिगेशन बाकायदा जांच होती है, ऐसा थोड़ी ना है। पूरा प्रशासन लगा रहता है उसमें, डॉक्टरी परीक्षण होता है पीड़िता का, एक सौ चौंसठ के सीआरपीसी के बयान एक लेडी मजिस्ट्रेट के समक्ष होते हैं, तो वो वहाँ भी अपनी बात बताती है, वो लिफाफा सील होता है, उसकी बड़ी लंबी प्रक्रिया है। ऐसा नहीं है कि किसी तरीके से कोई निर्दोष निर्दोष फंस जाएगा तो फिर न्यायालय काहे के लिए है? न्यायालय का स्वविवेक है, अगर उसको लगेगा कि पीड़िता गलत बोल रही है तो वो निर्णय उसके पक्ष में आएगा, ऐसा थोड़ी ना है। न्याय काहे के लिए बना है? न्याय तो इसी के लिए बना है कि अगर गलत है तो गलत है और सही है तो सही है।
नहीं, इसमें एक
जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तभी भी पुलिस नहीं सुन रही, नेता नहीं सुन रहे, अधिकारी नहीं सुन रहे, तभी तो आदमी न्यायालय की शरण लेता है।
एक जी जी।
तो न्यायालय, न्यायपालिका पे आज भी लोगों को विश्वास है, तो न्याय, न्याय तो सही होना चाहिए और सही होता है, ये है।
जी। वैसे दोषियों को तो सज़ा मिल गई, लेकिन क्या होता है कि जो पीड़ित पक्ष है, दो दो ढाई साल उनका बर्बाद हुआ है, रुपए की पैसे की जो रुपए पैसे की बर्बादी हुई है, समय की बर्बादी हुई है, इसकी क्षति को वैसे तो कुछ ऐसा कुछ नहीं है कि जो पूर्ति इसकी पूर्ति कर दे, लेकिन कुछ सरकार से ऐसा कुछ मुआवजा और दिया जाता है।
बिल्कुल मिलता, बिल्कुल मिलता है। और हमारे तो इस जजमेंट में हमारे साहब ने सेक्शन तीन सौ संतावन या कुछ है, उसमें उन्होंने क्लियरली खोला है, चार लाख पचास हज़ार या साढ़े साढ़े चार लाख के फाइन लगाया है जुर्माना सभी मुलजिमों पे, पच्चीस हज़ार पर मुलजिम पे जुर्माना अलग लगा है।
जी जी। हम्म, जी।
और विभिन्न जो सेक्शन तीन सौ पंचानवे थे, नौ बटे दस था पॉक्सो एक्ट, या तीन सौ छियासी या तीन सौ तेईस, तीन सौ चौवन ए बी सी डी, सब पे अलग अलग फाइन लगाया है। ऐसा करीब साढ़े चार लाख पाँच लाख के लगभग फाइन है। तो उसमें क्लियरली लाइन लिखी है उन्होंने ऑर्डर में माननीय न्यायालय ने कि इसमें आधा पैसा कंपनसेशन के रूप में पीड़िता को दिया जाए।
जी।
भाई उसकी, उसकी जो इज्जत आबरू है वो तो कोई लौटा नहीं सकता है समाज में। वो तो जो एक, एक महिला के साथ, महिला बड़ी लाज लज्जा से, आप तो जानते हैं पत्रकार हैं, कोई भी महिला हो उसका एक, एक आभा होती है महिला की समाज में।
सही बात। सही बात। नहीं, बात सही है।
पहले घूंघट की परंपरा थी, कोई स्वाभिमानी महिला हो या सम्मान वाली हो, कोई भी हो, किसी महिला के साथ भविष्य मतलब इस प्रकार की, इसीलिए तो ये इतना टाइट निर्णय दिया न्यायालय ने।
जी जी।
हम तो इतनी कल्पना ही नहीं कर रहे थे कि हम समझ रहे थे कि और लोग मतलब किस प्रकार से क्या होगा इसमें।
जी।
हालांकि हमने तो इसमें फांसी तक के लिए प्रेयर किया था, लेकिन फिर भी आजीवन कारावास सभी लड़कों को, इतनी बीभत्स घटना घटी तो इसी प्रकार से तो संदेश समाज में जाता है कि भविष्य में इस प्रकार की कोई घटना कारित ना हो।
जी जी।
तो एक महिला को वो तो लौटा नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी एक किसी प्रकार से उसको कम इनके अर्थदंड से उसको पैसा दिया जाता है कंपनसेशन के रूप में। प्रावधान है उसमें, गवर्नमेंट भी अलग से पेमेंट करती है, वो भी प्रावधान है गवर्नमेंट का अलग से।
जी। कारावास की अवधि क्या होती है? मतलब कई कन्फ्यूजन बने रहते हैं लोगों के, कहीं दस साल, कहीं पंद्रह, कहीं बीस, मतलब
नहीं, वो तो उसमें क्लियरली है, जहाँ दस वर्ष का सज़ा है तो दस, नहीं, इनका तो आजीवन है, इनका तो अंतिम सांस तक उसमें ऑर्डर में लिखा है, हमारे उसमें है, मोबाइल में ऑर्डर रखा है हमारे पास, अंतिम सांस तक जेल में रहेंगे।
इनका दस वर्ष का है जैसे इन लोगों को मिला है। अच्छा। अच्छा। अंतिम सांस तक।
हाँ, इसमें सीधा लिखा है आजीवन कारावास से अभिप्राय, इसी में लिखा है।
क्योंकि मैं दैनिक भास्कर की मैं जब रिपोर्ट चेक कर रहा था उसमें हाँ।
तो नहीं नहीं, वो हमारे पास जजमेंट की कॉपी रखी है, मैं आपको अभी बता दूंगा, दे दूंगा।
जी।
इसमें क्लियरली लिखा है कि अंतिम सांस तक, तो ये तो बहुत, हाँ बिल्कुल क्लियरली, इसमें तो किसी प्रकार की कोई कोताही नहीं।
जी जी। जेल में अंतिम सांस तक, क्योंकि उसमें दस दस साल का दिखा रहा था, करीब सात आठ धाराएं उसमें थी।
नहीं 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 नहीं, इसमें तो क्लियरली है कि किसी को कोई उसमें लाभ नहीं मिलेगा अंतिम सांस तक। देखिए आप, जो जजमेंट की कॉपी है, ये लिखा है इसमें, सीधा लिखा है इसमें, ये लिखा है, आप पढ़िए, ये लिखा है आजीवन, आजीवन कारावास जिसका अभिप्राय उस व्यक्ति के शेष प्राकृतिक जीवन काल, जो शेष जीवन का प्राकृतिक जीवन बचा है अंतिम सांस तक, ये क्लियरली लाइन खोली गई है उसमें, गुजारा जाएगा।
हाँ, आजीवन कारावास प्राकृतिक जीवन की वो वहीं गुजारेंगे। जी। तो ये लोग कहीं और अप्लाई कर सकते हैं?
हाँ, हाई कोर्ट में इनको राइट है, कब हाई वो तो प्रत्येक व्यक्ति को है जो भी हो।
हाई कोर्ट, हाई कोर्ट जी।
लोअर मतलब सत्र न्यायाधीश के खिलाफ हाई कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट अपील करें वो अपने, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय इलाहाबाद, उनके लिए रास्ते खुले हैं, जा सकते हैं।
जी। एक अंतिम प्रश्न और इस चर्चा का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि हम ये जानना चाहते हैं आपसे, आप साहित्य से भी जुड़े रहे हैं और इस प्रोफेशन में हैं, आए दिन ये सारी घटनाएं आपको कहीं ना कहीं या तो खुद लड़ेंगे या दूसरे जो केस चल रहे हैं कोर्ट में उनसे आप रूबरू होते रहते होंगे।
जी। हम्म।
टीनेजर्स के साथ या जो एटीन प्लस के जो बच लड़के हैं या लड़कियां हैं, ऐसा क्या मतलब वो ग्रहण कर रहे हैं कि अपने आप पे ही उनका कंट्रोल नहीं है, इतनी उत्तेजना के साथ भागे दौड़े जा, जा रहे हैं और मतलब कई गलत ऐसे निर्णय ले रहे हैं कि जीवन पूरा तबाह हो जा रहा है।
देखो, एक मैं बात बता दूंगा आपको कि हम लोग गांव से पढ़ के आए प्राइमरी से।
जी जी।
संस्कार बड़े महत्वपूर्ण होते हैं व्यक्ति के जीवन में। समाज भी एक दर्पण है और परिवार भी एक दर्पण है। हम जैसा अपने पुत्र के सामने करेंगे वैसा पुत्र हमें सीखेगा और वो उसको दिमाग में रखेगा।
जी।
अपने यहाँ कहावत कही जाती है एक बुंदेलखंड में, पाँच बरस लो लाड़ लो, दस लोग ताड़ बिसेख, और जब सो सोलह बरस को सो आप समाने ले। पाँच पाँच साल तक बच्चे को जितना प्रेम स्नेह कर सको उतना करना चाहिए।
प्यार करो, कर लो,
दस वर्ष तक बच्चे को जितना डांट सको समझा सको उतना डांट समझाना चाहिए।
ताड़ लो। जी।
जब बच्चा पंद्रह से अठारह वर्ष का बालिग हो जाए, घड़ा पक जाए, फिर कुम्हार उसको ठोके पीटे तो वो तो फूट ही जाएगा।
जी। हाँ। सही बात है।
कच्चे में तो उसको किसी तरीके से ठोक पीट के मोड़ सकते हो।
मोड़ लो। जी।
खास तौर से जिस सोशल मीडिया में यूट्यूब है, मीडिया चैनल है, जो दो प्रकार से इसको आकलन करते हैं बच्चे।
जी।
एक तो जिनको सही रास्ते पे प्रथम पाठशाला बच्चे की माँ होती है।
जी।
अगर उसकी माँ कहे कि बेटा ये चोरी नहीं, ये गलत कर रहे हो, चोरी नहीं करना चाहिए, तो उसके दिमाग में जीवन पर्यंत रहेगा कि माँ ने कहा कि ये गलत है, ये सही है।
जी। जी।
माँ पाल पोस के उसको बड़ा करती है।
जी।
फिर दूसरा नंबर पिता का दर्जा आता है।
जी।
पिता को ये देखना चाहिए कि बच्चा किस दोस्त के साथ उठ बैठ रहा है, इसकी फ्रेंड सर्कल क्या है, वो भी बहुत महत्वपूर्ण बात होती है।
जी।
अच्छे सज्जन से सज्जन मिले, मिले से नीच से नीच, और कीचड़ से कीचड़ मिले, मिले कीच से कीच। एक जो उसमें है श्लोक आया है ज्ञान मेरा किताब में, ज्ञान बढ़े गुणवान की संगत, ध्यान बढ़े तपसी संकीन।
जी। जी।
अगर आपको ज्ञान बढ़ाना है तो ज्ञानी व्यक्ति के पास बैठ जाओ तो निश्चित है कि ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, और ध्यानी आदमी में पड़ जाओ तो ध्यानी हो जाओगे। लोभ बढ़े क्रोध बढ़े नर मूल की संगत, लोभ बढ़े धन में दीन। अगर क्रोधी आदमी न बढ़ जाओ वो क्या तुम्हारी ऐसी कर देंगे साले, मतलब गाली, मतलब मूड़ी आदमी हो तो क्रोधी उसको चौबीस घंटे, और जो लोभी आदमी न बढ़ जाओ तो पैसा कैसे कमाओ जाते, कह दो के चार अठन्नी कैसे करी जाते। तो बच्चे पे जो उसके जीवन में उसी समय वही उम्र होती है कि उसके ऊपर बहुत असर होता है कि किस प्रकार से उसको आगे उसकी लाइफ बनना चाहिए। जैसे हम हम तो अपना उदाहरण दे रहे हैं कि हम गांव से आते हैं खेत खलिहान से, हमने सलाह बीना अपने खेत में, हमने जो अपने का नाम गुली वगैरह और नीम नीम की निमोई बीनी अपने गांव में।
जी। निमोई जी जी।
और हम जब प्राइमरी में पढ़ते थे तो उस समय वो चलते, ये तो अब चलते नहीं थे पहले, जब इंग्लिश मीडियम से तो हम पढ़ के नहीं आए, हम तो कक्षा पाँच में ए बी सी डी पढ़ने को मिला।
हाँ। जी।
लेकिन हमारे दादा ने उस समय कहा था कि बेटा रामायण का पाठ करना है, बेटा ये सत्य है, ये गलत है।
हम्म।
फिर पिताजी ने हमको ऐसी पुस्तकें, हितोपदेश की किताब पढ़वाई, पंचतंत्र की कहानियाँ पढ़वाई, अच्छा अच्छा साहित्य पढ़ने को मिला।
हम्म। हम्म।
कब मिला? कक्षा आठ ही में पढ़ने को मिल गया।
जी।
तो जब अच्छा साहित्य मिलेगा, अच्छे वातावरण मिलेगा। आजकल वातावरण इसलिए ख़त्म हो गया कि एकल परिवार हो गया है, पति पत्नी जॉब कर रहे हैं, बच्चा बाइक खिला रही है, अब वो बाइक कौन सा साहित्य देख रही है, बच्चा कौन सी टीवी देख रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, किस प्रकार का।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब इतना आज के दौर में, इस भौतिकता के दौर में लोग चकाचौंध में परेशान हो गए हैं, पैसे की तरफ भाग रहे हैं, लेकिन ये नहीं देखते हैं कि कितना संघर्ष व्यक्ति के पीछे छिपा होता है, तब जो बुलंदियों पर व्यक्ति पहुंच पाता है।
जी जी।
इसलिए आज के इस भौतिकता के दौर में नई पीढ़ी को खास तौर से ये समझना चाहिए कि अगर बहुत कुछ खोने के बाद तब कुछ थोड़ा बहुत मिल पाता है।
जी। जी जी।
तो हमारा नई पीढ़ी से यही संदेश है कि स्वस्थ हों, सानिध्य हों। आज दशहरा विजयादशमी है, आज इस विजयादशमी के मौके पर आप हमारी बाइट ले रहे हैं, तो विजयादशमी की भी सभी को शुभकामनाएं। और नई पीढ़ी को तो खास तौर से, हम लोग खेत खलिहान से आए, गरीब घर से आए, लेकिन हमारे परिवार में चार चार पीएचडी हैं बीएचयू से, तीन तीन लोग पीएचडी नेट जेआरएफ हैं। पिताजी ने इतना पढ़ाया कि बताओ, हमने इंटर में आठ पुराण पढ़ लिए थे, रामायण, गीता, महाभारत, कन्फ्यूशियस, सुकरात, पलटू, रैदास, सहजो, मीरा, तुलसी, कितना ज्ञान कराया? क्योंकि ज्ञान अगर होगा तो आपकी कीमत होगी, अन्यथा तो पैसा और ये ताकत ताकत की दुनिया हमने देखी, हम तो कोर्ट में बाईस, इक्कीस साल हो गए मैं वकालत करते करते। जो चकाचौंध है गुंडागिर्दी की, वो दस साल रहती है। उदाहरण देख लो आप यहाँ का अभी, जिन जिन लोगों ने नाम नहीं लेंगे हम किसी का, लेकिन चकाचौंध में व्यक्ति बहेगा, वो अगर टैलेंट है, मेहनत से, मशक्क़त से, अपने संघर्ष से बढ़ेगा, तो निश्चित तौर पे हम आपको चार लाइन से अपनी बात खत्म कर रहे हैं नई पीढ़ी के लिए कि अगर हम सही रास्ते पर चले तो है हमें विश्वास पूरा, हम सफल हो जाएंगे और जुल्म के जाले मुरादे सब विफल हो जाएंगे।
देख लिया। नहीं नहीं, बिल्कुल।
और रात काली क्या करेगी बालवा का दीप का, सुबह होने दो अंधेरे बेदखल हो जाएंगे। तो ये अंधेरा तो छटेगा, निश्चित सुबह आएगी। हम अच्छे रास्ते पर चलें तो अच्छा अच्छा परिणाम आएगा। यही आपसे।
एक शब्द में कहें तो सकारात्मक शिक्षा बहुत ज़रूरी है एक जीवन को अच्छे पायदान तक पहुंचाने के लिए। तो आप सुन रहे थे विजय सिंह कुशवाहा को, इस केस पे हमने चर्चा की और आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी आपकी जो और जैसी घटनाएं होंगी तो ज़रूर हम आपसे चर्चा करेंगे।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो मिलते हैं अगले कार्यक्रम में, धन्यवाद।